Good morning learners. In our today's video we are going to talk about the uses of past perfect continuous tense. हमारी आज की क्लास में हम लोग जो है वो PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में पढ़ेंगे। In our previous class we have discussed about what is PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE and what are its identity. Means हमारे प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने जाना था कि PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE क्या होता है और हम इसे कैसे पहचान सकते हैं। क्लियर? हमारे आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं USES OF PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE. So without more further delay let's start our today's video. So very first use, something that started in past and continued up to another action or time in the past. Means ये PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE एक ऐसे एक्शन के बारे में बताता है जो पास्ट में कंटिन्यू था और पास्ट के किसी अदर टाइम तक चल रहा था। मीन्स पास्ट में स्टार्ट हुआ और पास्ट के किसी एक सर्टेन टाइम पीरियड तक वो कंटिन्यू था। The PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE tells us how long, just like the present perfect continuous tense, but this time the action continues up to a point in the past rather than the present. Usually we use 4 plus time. We can also use the past perfect simple here, often the stative verbs. Means हम जो है वो PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE का इस्तेमाल हम ये बोल सकते हैं कि किसी तरह का एक्शन जो है वो कितनी देर चला है, जैसा कि हम लोगों ने प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE में पढ़ा था। लेकिन हमारा प्रेजेंट PERFECT CONTINUOUS TENSE में था कि किसी तरह का एक्शन प्रेजेंट टाइम में कितनी देर चला था। वही अगर हम बात करते हैं कि PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में कि किसी तरह का एक्शन पास्ट टाइम में कितनी देर चला था। ठीक है। As for example, she had been working at that company for a year when she met James. Means वह जो है उस कंपनी में बहुत समय से काम कर रही थी जब वह जेम्स से मिली। तो यहाँ देखिए जेम्स से मिलने का जो एक्शन है, ठीक है, उससे पहले क्या था कि वह किसी एक कंपनी में बहुत लंबे समय से काम करे, ठीक है। तो एक लड़की जो है बहुत लंबे समय से काम कर रही थी, उसके बाद जो है वह जेम्स नाम के किसी लड़के से मिलती है। नेक्स्ट, आई हैड बीन, यहाँ पर देखिए ये जो है यहाँ बेसिकली कॉन्ट्रैक्शन हो गया आई हैड का, ठीक है। तो I had been walking for hours when I find when I finally found the house. Means मैं बहुत समय से चल रहा था जब मुझे वह घर मिला। मीन्स घर मिलने से पहले तक जो है वह एक तरह का एक्शन था। मीन्स क्या, एक तरह का एक्शन जो है वो बहुत लंबे समय तक चला। अब उस लंबे समय तक चलने के बाद क्या हुआ, उसे एक घर मिला। तो ये क्या बताया जा रहा है कि a past action that shows how long how long a action was continued in past time. Means किसी तरह का एक्शन कितनी देर तक हमारे पास्ट टाइम में चला था। मीन्स यहाँ बताया गया कि बहुत घंटों चले, मीन्स एक तरह का एक्शन बहुत लंबे समय तक चला, तब जाके उसे एक घर मिला। I had been living in Berlin for three months when we had to leave. अब क्या हो रहा है, यह बताया कि हम लोग जो है वो बर्लिन में बहुत लंबे समय से रह रहे थे, या फिर सिंपल बोल सकते हैं कि हम लोग बर्लिन में तीन महीनों तक रहे थे जब हमें वहाँ उस जगह को छोड़ना पड़ा। तो यहाँ बताया जा रहा है कि बर्लिन में वो जो है वो कितने देर तक रहे, तो तीन महीनों तक रहे, फिर उसके बाद उन लोगों को जाना पड़ा। तो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि ये बता रहा है कि पास्ट टाइम में किसी तरह का एक्शन जो है वो कब तक चला है और फिर उसके बाद उस एक्शन के बाद किसी और तरह का एक्शन कब स्टार्ट हुआ। तो यहाँ पे एक एक्शन हुआ, अब एक एक्शन के होते होते क्या हो गया, एक दूसरे एक्शन के बारे में आ गया, बात चल गया, जिसके कारण क्या हो रहा है, जो हमारा प्रीवियस एक्शन जो था, मीन्स वैसा एक्शन जो PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE में था, जो हमारे बहुत लंबे समय तक चल रहा था, वो किसी तरह से इंटरप्ट हो गया या फिर बोल सकते हैं खत्म हो गया। ठीक है, एग्जाम्पल में बताया गया कि she had been working at that company for year when she met James. Means वह जो है उस कंपनी में एक साल से काम कर रही थी जब वह जेम्स से मिली। अब देखिए बताया जा रहा है कि वो लड़की एक साल से काम कर रही थी, अब जेम्स से मिलने के बाद हो सकता है उसका शादी हो गया हो। तो यहाँ पे क्या बताया, पास्ट में एक एक्शन था, लंबे समय तक चला, फिर उसके बाद वो एक्शन खत्म हो गया। नेक्स्ट था I had been walking for hours when I finally found the house. मैं जो है वो बहुत लंबी देर तक रास्ते में चला था जब मुझे घर मिला। अब देखिए घर मिलने गया तब उसके जाने का मीन्स जो एक्शन बहुत लंबे समय तक से चल रहा था वो एक्शन अब वो आगे प्रोसीड नहीं करेगा। Next, we had been living in Berlin for three months when we had to leave. हम लोग बर्लिन में तीन महीने तक रहे थे और फिर तीन महीने रहने के बाद क्या हुआ, हम लोगों को वह जगह छोड़ना पड़ा। ठीक है, किसी भी कारण से। तो ये एक एक्शन खत्म, मीन पास्ट में एक तरह का एक्शन जो है लंबे समय तक चल रहा था, फिर किसी तरह के इंटरप्शन के कारण वो एक्शन खत्म हो गया। क्लियर। नेक्स्ट है something that finish just before another event in the past. Means ये एक ऐसे एक्शन के बारे में बताया जाता है जब किसी तरह का एक एक्शन खत्म हुआ उसके बाद दूसरा एक्शन स्टार्ट हुआ। ठीक है, something that finish just before another event the past means एक एक्शन खत्म हुआ और फिर एक एक्शन खत्म होने के बाद दूसरा एक्शन स्टार्ट हो गया। एग्जाम्पल से समझेंगे और इसे बेहतर तरीके से। This is usually use to show a result at a time in past.
It is use to show a result at a time in past. Means एक रिजल्ट को शो करने के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं। It is very similar to past perfect continuous tense but the action finishes before another time in the past. Means क्या था, हम लोग को past perfect, present perfect continuous tense में जाना था कि एक एक्शन खत्म होता है उसके बाद दूसरा एक्शन स्टार्ट हो जाता है। उसी तरह से यहाँ पे बताया जा रहा है कि प्रेजेंट टाइम में एक एक्शन खत्म हो रहा था, दूसरे एक्शन शुरू हो गया प्रेजेंट में। तो वही क्या हुआ, पास्ट में किसी तरह का एक एक्शन स्टार्ट हुआ था, फिर उसका ख़त्म होने का फिर दूसरा एक्शन स्टार्ट हो गया। एग्जाम्पल से हम लोग इसे और बेहतर तरीके से समझने का ट्राई करेंगे। एग्जाम्पल है, the pavement was wet, it had been raining, the rain had finished before the time I am describing in the past, we would see the result of the rain. अब क्या था, पेवमेंट जो था वो भर चुका था। पेवमेंट, पेवमेंट मतलब सिंपल भाषा में समझ सकते हैं कि किसी तरह का अपार्टमेंट, किसी तरह का अपार्टमेंट क्या था वो भींग चुका था। क्यों भींग चुका था? क्योंकि बारिश हुआ था। तो बारिश हो रहा था, बारिश होने के कारण क्या हुआ कि मेरा जो है पेवमेंट या फिर सिंपल भाषा में बोल सकते हैं अपार्टमेंट या फिर रूम बोल सकते हैं, वह भींग चुका है। तो एक एक्शन खत्म होने के बाद हमारा दूसरा एक्शन हो गया, स्टार्ट हो गया, ठीक है। और ये कब हुआ, पास्ट में, ठीक है। क्या बताया जा रहा है, the rain has finished before the time I am describing in the past. अब जो है मैं किसी तरह की बात बोल रहा हूँ, जैसे मान के चलिए मैं जो है वो किसी जगह पे रह रहा हूँ, ठीक है। अब मेरा रूम जो है वो पूरा भीग चुका है। तब मैं ये भीगने का जो बारिश होने का समय था वो लंबे समय तक चला, अच्छे खासा देर तक चला होगा, बारिश हो सकता है दो घंटा तीन घंटा, मीन्स एक लॉन्ग ड्यूरेशन में चल रहा है, ठीक है। अब उसका रिजल्ट क्या होगा कि मेरा रूम जो है वो पूरा भीग गया, लेकिन इसके बारे में बात मैं अब कब करूँ, प्रेजेंट टाइम में। और ये जो एक्शन है मीन्स रूम भीगने का काम क्या रहा है, ये हमारा पास्ट में कंप्लीट हो चुका है। Clear. The children had been playing and so the room was a mess. बच्चे लोग जो है खेल रहे थे इसलिए रूम जो है वह गंदा है। अब यहाँ क्या बताया जा रहा है कि एक एक्शन ख़त्म हुआ दूसरे एक्शन के शुरू होने से पहले। क्या हो गया, बच्चे लोग खेल रहे थे और खेलने के परिणाम क्या हुआ, रिजल्ट क्या हुआ कि रूम का जो है वो हालत पूरा ख़राब था। तो यहाँ पे क्या हम लोग देख पा रहे हैं कि हमारा PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE बता रहा है कि एक तरह का एक्शन हुआ और उस एक्शन का हमारा क्या रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। The pavement was wet, it had been raining. अब बारिश होने के कारण क्या रूम भीग गया, बच्चे लोग खेलने के कारण क्या हुआ कि रूम जो है उसका हालत ख़राब है। तो हमारा PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE एक तरह का एक्शन बता रहा है और उसके बाद जो हमारा स्टेटमेंट आ रहा है वो बता रहा है कि उस एक्शन का रिजल्ट क्या हुआ। Clear. I had been working before I saw you and that's why I was really tired. मैं जो है मैं बहुत देर से काम कर रहा था जब मैंने तुम्हें देखा, ठीक है। मीन्स काम करने, बहुत देर तक काम करने के बाद किसी पर्सन को देखा, हो सकता है आपने अपने किसी दोस्त को देखा और उसके बाद क्या हो गया, आपको थकावट महसूस होने लगा। मीन्स क्या हुआ, काम कर रहे थे, काम करते करते क्या हुआ, आपको कोई पर्सन देख लिया, क्योंकि हम लोग के साथ होता है कि जब हम किसी भी तरह का काम करते हैं तो हम लोग उसमें डीपली इन्वॉल्व हो जाते हैं, उस काम को बहुत ही मन से कर रहे होते हैं और अचानक से कोई पसंद आ जाता है तो हम लोग को थोड़ा अजीब लगता है, वियर्ड लगता है, या फिर सिंपल बोल सकते हैं हम लोग थकावट हो जाता है। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि काम कर रहे थे, काम करने के बाद क्या हो गया, हमारा थकावट हो गया। तो हमारा क्या देख रहे हैं, हमारा यहाँ पे जो है वो PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE क्या बता रहा है, किसी तरह का एक्शन और उस एक्शन का क्या रिजल्ट हो गया। काम कर रहे थे, इस तरह काम करने के बाद हम लोग थकावट महसूस हो रहा, और ये सब की सारी बातें जो है वो हमारा पास्ट फॉर्म है, मीन्स पास्ट के बारे में बात किया जा रहा है। I think till now you are quite aware about the concept और we can say the use of past perfect continuous tense. Moving further on, an action that was continued in past for a long time, means एक ऐसा एक्शन जो लास्ट, जो पास्ट में बहुत समय तक चला था। और यहाँ पे हम लोग जो है वो उसके एंड होने का रीज़न नहीं बता रहा। हम लोगों ने पीछे देखा, पीछे के जितने भी हमारे यूजेस थे उन, उसमें हम लोगों ने देखा कि किसी न किसी कारण से वह जो है इंटरप्ट हो गया था या फिर पास्ट में ख़त्म हो गया था किसी भी कारण से। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि पास्ट में ख़त्म हुआ लेकिन कब हुआ उसके बारे में हमें किसी तरह का जानकारी नहीं है, इसलिए हम बोल सकते हैं कि PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE is used to talk about an action that was continued in past for a long time. Means past के समय में बहुत लंबे समय तक किसी तरह का एक्शन चला था। एग्जाम्पल समझते हैं, we had been working in this project for three days. हम लोग तीन दिनों से इस प्रोजेक्ट पे काम कर रहे थे। तो क्या हो रहा है कि पास्ट में किसी तरह का एक्शन स्टार्ट हुआ था और प्रेजेंट में भी उस एक्शन के बारे में बताया जा रहा, हो सकता है प्रेजेंट टाइम में वो एक्शन खत्म हो गया हो। They had been shouting at him for one hour. वे लोग उस पर एक घंटों से चिल्ला रहे थे। तो चिल्लाने क्या हो गया, एक लंबे समय तक एक्शन चला, अब वो क्या हो गया, ख़त्म हो चुका है। ये हमारा पास्ट में है। और ये प्रेजेंट में होता तो हो सकता है कि वो उस किसी भी पर्सन पे चला है तो हो सकता है वो अच्छे देर तक चलता। Next example, I had been looking for you for last ten days. मान के चलिए आप जो है वो आप अपने फ्रेंड से बात करना चाहते हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, लेकिन आप कर नहीं पा रहे हो, ठीक है। अब दस दिन से ट्राई करो कोई बात हो जाए, बात हो जाए, बात हो जाए। अब जब बात हो गया, फ़ोन उठा लिया आपको दोस्त, तो आप क्या बोलोगे, I had been looking for you for last ten days, means मैं तुम्हें दस दिनों से ढूंढ रहा था। अब क्या होगा, ढूंढ रहा था मीन्स अब ये जो पास्ट का एक्शन के बारे में बताया जा रहा है कि दस दिनों से ढूंढ रहा था और अब ये जो है वो ढूँढने का काम खत्म हो गया। क्यों? क्योंकि अब हमें हमारा दोस्त मिल चुका है। She had been preparing for her her wedding for last two month. She had been preparing for her wedding for last two month. वह जो है वो अपनी शादी की तैयारी पिछले दो महीनों से कर रही थी। अब क्या हो गया, शादी की तैयारी पिछले दो महीनों से कर रही थी, मीन्स ये पास्ट के एक ऐसे एक्शन के बारे में बता रहा है जो लंबे समय तक चला है। अब क्या हुआ कि अब शादी का तैयारी खत्म हो गया। शादी का तैयारी खत्म क्यों हो गया? क्योंकि अब उसका शादी हो गया। क्लियर।
Ranjit had been living in Delhi since 2007। Ranjit जो है वह दिल्ली में 2007 से रह रहा था। तो यहाँ एक ऐसे एक्शन के बारे में बता रहा है जो पास्ट में लंबे समय तक चला था और अब जो है हो सकता है कि रंजीत जो है किसी दूसरी जगह शिफ्ट कर गया हो। क्लियर? तो हमारे आज के क्लास में हम लोगों ने USES OF PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE के बारे में पढ़ा। क्लियर? सो अब जानते हैं हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा। तो हम लोगों ने पढ़ा USES OF PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE। पहले क्या था? Something that started in past and continued up to the another action और time in the past. Means एक ऐसा एक्शन के बारे में बताया जा रहा है जो पास्ट में स्टार्ट हुआ, पास्ट में लंबे समय तक चला और पास्ट में किसी दूसरे कारण से वो पास्ट में ही वो एक्शन खत्म हो गया या फिर कोई नया एक्शन स्टार्ट हो गया। Something that finish just before another event in the past. Means यहाँ पे बताया गया कि एक एक्शन खत्म हुआ और उसके बाद दूसरा एक्शन स्टार्ट हो गया। जैसे हम लोगों ने देखा था पेवमेंट के एग्जाम्पल में कि बारिश होने के कारण क्या हो गया, रूम अब भीग चुका है। तो अब बारिश खत्म हो गई, रूम भीग चुका है, तब हम लोग को क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को रूम की सफाई करनी पड़ेगी। ठीक है, नेक्स्ट है an action that was continued in past for a long time. Means एक ऐसे एक्शन का बताता है जो पास्ट में लंबे समय तक चला था। ठीक है, तो I think our today's video regarding the USES OF PAST PERFECT CONTINUOUS TENSE is quite fruitful to you by now. If you like the video, subscribe to our channel and share the link to your friends for latest update. Until then, stay tuned to our channel. Thank you.